इस लेक्चर के अंदर आपको एक वेब ऐप को डिप्लॉय कैसे करना है Amazon web services की EC2 machine के ऊपर, और EC2 क्या होता है, Amazon web services क्या होते हैं, और किस तरीके से लोग आपकी बनाई हुई वेब एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक मशीन चाहिए होगी जहाँ पे आपने अपनी ऐप को या वेब ऐप को रन करते हुए छोड़ना है। जैसे आप स्ट्रीमलिट पे ऐप बनाते हैं, Flask पे ऐप बनाते हैं, जेंगो पे ऐप बनाते हैं, there are many other kind of libraries या कोड्स जिनके ऊपर आप ऐप्स बनाते हैं, लेकिन आप लोकली उसको रन करते हैं अपने पीसी के अंदर। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर देखा, अगर आप पिछले लेक्चर्स को नहीं देखा आपने तो आपसे रिक्वेस्ट है कि डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे पूरे कोर्स का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं, six months of data science and AI. अच्छा, उसके अंदर हमने ऐप्स बनाई, मशीन लर्निंग मॉडल को यूज़ किया, एंड then हमने उन मशीन लर्निंग मॉडल्स को ऐप में इंटीग्रेट करके एक वेब ऐप बनाई कि लोग कुछ इनपुट्स ऐड करें और उनको कुछ प्रिडिक्ट करके दिया जाए। अब मसला ये होता है कि ये ऐप तो बन गई, अब आपसे ये तो नहीं हो पाएगा कि आप हज़ारों लोगों को ईमेल करते बैठेंगे, ये पकड़ें जी कोड और इस ऐप को चला लें। एक तरीका तो ये आप इस ऐप को डिप्लॉय करें, लोग उसको डाउनलोड करें और फिर चलाएं। दूसरा तरीका ये है कि आप एक ऐसी मशीन बोरो करें जिसके ऊपर चौबीसों घंटे आपकी सारी की सारी ऐप रन करती रहे and anybody can actually start that app. इस प्रोसेस को बोला जाता है ऐप deployment या वेब ऐप को डिप्लॉय करना ऑन अ होस्टिंग सर्विस जो ऑनलाइन रन कर रही है। अब बेशुमार दुनिया की होस्टिंग सर्विसेज हैं जिसमें स्ट्रीमलिट क्लाउड जो है ये भी एक होस्टिंग सर्विस है जो फ्री में अवेलेबल है स्ट्रीमलिट की ऐप्स के लिए जो मैंने आपको बताई। फिर आपके पास हिरोकू है जो कुछ कम चार्ज करते हैं and then they provide your kind of hosting machine जो 24 घंटे चलती रहती है। और ऑब्वियसली अगर कोई चीज़ चलनी है उसकी बिजली की भी कॉस्ट है, उसकी प्रोसेसिंग की भी कॉस्ट है, और आपको होस्टिंग वाले अच्छा खासा चार्ज भी करेंगे। अब तीसरा तरीका यह है कि आप Amazon web services पे इसको अपलोड कर दें। Amazon web services क्या हैं? ये बेसिकली क्लाउड कंप्यूटर हैं। अब क्लाउड कंप्यूटर क्या है, मेरी बात गौर से सुनिएगा। मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं अपनी मशीन को यूज़ किए बिना मैं अपने किसी दोस्त से कहता हूँ कि यार अपनी मशीन चलाना है ज़रा, अपना पीसी चलाना, मैंने उसको एक्सेस करना है। वो बंदा बहुत नाइस है और वो अपना पीसी चला के मुझे कहता है कि ये लो पकड़ो, ये इसका कोड है, टीम से या जूम के थ्रू आप इसको एक्सेस कर लो और इस पर काम कर लो। अब आपको भी पता है कि जब आप किसी की मशीन यूज़ करें, ऑब्वियसली उसका बिजली का बिल है, उसके अपने अखराजात हैं, उसने इन्वेस्ट किया हुआ है। अगर तो वो आपका दोस्त है आपको कोई चार्ज नहीं करेगा, या अगर उस दोस्त को कोई बेनिफिट है वो आपको चार्ज नहीं करेगा। On the other side Amazon, Google, Microsoft, इस तरह के बड़े बड़े क्लाउड कंप्यूटर के लोग जो हैं, या मैं कहता हूँ बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं, वो आपको इस तरह सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं कि आप हमारी मशीनें यूज़ करें, हम आपको चार्ज करेंगे। And sometimes they charge you a lot, sometimes they charge you very less. Obviously जितनी स्लो मशीन या जितनी हल्की मशीन होगी उतना कम चार्ज होगा, जितनी बड़ी मशीन होगी उतना ज़्यादा। वो हमारे एक पॉलिटिशियन कहते हैं ना कि जितना बारिश होगी उतना पानी आएगा, बारिश कम होगी तो कम पानी आएगा, ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा पानी आएगा। सेम वही चीज़ कि अगर आपके पास क्लाउड कंप्यूटर की मशीन जो बहुत हैवी है तो उसके ऊपर आपका बिल भी ज़्यादा आएगा। And there are some cloud computers जो आपको फ्री में बिल्कुल मुफ्त देगा, आपको सौ डॉलर, दो सौ डॉलर, तीन सौ डॉलर का क्रेडिट देते हैं एज ए स्टूडेंट या एज ए रिसर्चर, और आप उनको भी यूटिलाइज कर सकते हैं for your web app deployment. Otherwise अगर आपकी ऐप बहुत अच्छी है और लोगों से आप अर्न कर सकते हैं उस ऐप के through, then you can invest a little bit in these kind of machines. Cloud computer समझ आ गया आपको, आपको वेब ऐप की डिप्लॉय करना समझ आ गया। अब इस पूरे लेक्चर के अंदर मैं आपको ए टू जी मशीन बना के डिप्लॉयमेंट तक का सारा प्रोसीजर समझाने वाला हूँ। तो टाइम ज़ाया किए बिना मैं स्क्रीन पे आपको ले जाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक गूगल की वेबसाइट ओपन हुई है। बाय द वे जितना भी हमारा कोड होगा मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है। ये Flask का यहाँ पे मैंने रीड मी फाइल के अंदर जो गिटहब का हमारा प्रोसीजर है, गिटहब की जो रेपोजिटरी है उसके अंदर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया कि किस तरीके से आपने डिप्लॉय करना है। हमने क्या करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करके हमने सबसे पहले aws का अकाउंट बनाना है जो मेरा बना हुआ है, आपने बना लेना, मैंने लिंक दिया हुआ है, ठीक है। अब वहाँ पे जाएंगे अपना अकाउंट बना लेंगे। मैं जैसे इस, इस लिंक पे क्लिक करता हूँ then it will show me another website जिसके ऊपर जाके मैं अपना अकाउंट बना सकता हूँ। ऑब्वियसली मैं उस पर जाके अपना अकाउंट बनाऊंगा तो मैं राइट क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। This is the website. मैं बाकी वेबसाइट्स को पीछे ले जाता हूँ जस्ट टू शो यू कि किस तरीके से क्लाउड कंप्यूटर हमारे पास चलता है। एंड देन आपने EC2 वहाँ से ओपन करना, वहाँ पे मशीन बना लेनी है। And then you have to follow all these steps उस मशीन को बनाते हुए जो मैं आपको वर्बली बताऊंगा। And these steps will help you a lot to understand कि ये मशीन कैसे काम करती है। सबसे पहली चीज़, मैं यहाँ पे आ गया क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेज के अंदर। मैं यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करूँगा, जो मैंने लिंक पे क्लिक किया हुआ था, दिस लिंक, इस पे मैंने क्लिक करके साइन इन पे क्लिक कर दिया। अब आपको भी पता है कि जब आप साइन इन करते हैं ऑब्वियसली आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, और Amazon web services पे जब आप अपना पहले से अकाउंट बनाएंगे तो आपसे ये ख़ास तौर पे क्रेडिट कार्ड भी रिक्वायर कर सकता है। Sometimes it doesn't require based on your location. तो आपने क्या करना है, कोई भी क्रेडिट कार्ड जिसमें बेशक कोई रुपया नहीं है, कम से कम 500 के करीब रुपए हैं, तो 12-15 रुपये या 20 रुपये का आपको एक ईमेल आएगा, आप उसको वेरीफाई करेंगे and then it will start working for you. और इसी तरीके से Amazon web services फिर आपके वो क्रेडिट की बेस पे काम स्टार्ट कर देता है। आपको फ्री टीयर अकाउंट मिलता है जिसमें 300 या 100 क्रेडिट आपको मिलते हैं। मैं आपको अभी उनके बारे में बताता हूँ। स्क्रीन पे दोबारा चलते हैं। यहाँ पे मैं गूगल पे जाता हूँ। गूगल पे जाके आप जितने भी क्लाउड कंप्यूटर हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ A W S free credits, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर देखें तो हमारे पास 200, अ, क्रेडिट्स जो हैं वो कुछ और कंपनीज भी देती हैं, और यहाँ पे aws के फ्री क्रेडिट्स आप यहाँ से देख सकते हैं। आपके पास बेशुमार डिफरेंट किस्म की और भी ऑफर्स हैं, ठीक है। आप 5000 क्रेडिट्स भी ले सकते हैं अगर आप किसी एक कंपनी के फाउंडर हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो जैसे मैंने यहाँ पे aws free क्रेडिट्स लिखता हूँ तो फ़ौरन से आपको पता है कि for startups, for students, promo code, credit 300, for learning and so on so forth आ जाता है। मैं स्टूडेंट पे क्लिक करता हूँ because most of the people are student for learning from me. So आप क्या करेंगे, ये स्पॉन्सर लिंक के बाद डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएंगे, नॉट नाउ, यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आते ही आपके पास एक बेसिकली, अ, कंसेंट वगैरह एटसेट्रा एटसेट्रा आपको ये बता देगा, पूरे का पूरा आर्टिकल है कि किस तरीके से आप स्टूडेंट अकाउंट से फ्री क्रेडिट ले सकते हैं और आपको कितना बेनिफिट हो सकता है, benefit for student, benefit for other people, ठीक है। सो मैं यहाँ पे अगर AWS फ्री क्रेडिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, देयर आर सम पीपल जिन्होंने बेसिकली इस पर एडवाइस भी किया हुआ है। सेकेंडली, ऑब्वियसली मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अपना अकाउंट से लॉगिन कर लिया हुआ है, आपने इसके अंदर आ जाना है जब आपका अकाउंट बन जाएगा। So please go ahead and find out कि फ्री टीयर में आपको कितना, अ, डॉलर मिलते हैं और बाकी जगहों पे कितना मिलते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड, अ, यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको फ्री टीयर अकाउंट का फ्री टीयर कैटेगरीज काफ़ी हैं, फ्री टायर भी इसको बोला जाता है, टीयर्स भी बोला जाता है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको फ्री टायर्स के अंदर यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, यहाँ पे भी एंड ऑलवेज फ्री के ऊपर भी। So there are some, some benefits of using AWS। Okay, तो मेरे पास ये मशीन जो है मेरी ऑलरेडी बनी हुई है। अब मैंने क्या करना है, सर्च में जाना है, यहाँ पे लिखना है EC2, ठीक है। EC2 is basically elastic computing, और ये क्या है, ये आपको एक वर्चुअल मशीन बना के दे देता है, ठीक है। This is virtual servers in the cloud, या मशीन उसको आप कह सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ EC2 पे। सो EC2 पे क्लिक करने के बाद मेरे पास इसकी विंडो ओपन हो जाएगी EC2 की, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। सो अब आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे इंस्टेंसेस पे आ जाना है। इंस्टेंसेस का मतलब है कितने वर्चुअल पीसी आपको चाहिए, ठीक है, या कितने रन कर रहे हैं। मेरे पास यहाँ पे कोई भी नहीं रन कर रहा क्योंकि all of them I have turned off, और वो चार यहाँ पे हैं, but I am not talking about that. आपने इंस्टेंसेस पे जाना है। इंस्टेंसेस पे जाने के बाद आपने यहाँ पे ये लॉन्च इंस्टेंस आ रहा होगा, इस पे क्लिक करना है। लॉन्च इंस्टेंस पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये इस तरीके से विंडो आ जाएगी, ठीक है। And we are talking about AWS instances. यहाँ पे आपने भी अपनी इस विंडो को या इस इंस्टेंस का एक नाम देना है। मैं इसको बोलता हूँ web app deployment codanics, ठीक है। मैंने इसको ये नाम दे दिया web app deployment codanics, और इसके बाद मैंने यहाँ से उबंटू चूज कर लेना because we are going to deploy our app on Ubuntu system, जो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके ऊपर यूबंटू चूज़ किया। यहाँ से मैं इसको जो नॉर्मल डिफ़ॉल्ट है उसी के रहने दूंगा। यहाँ से आर्किटेक्चर एक्स एटी सिक्स यानी कि सिक्सटी फोर बिट वाला मैं चूज़ कर लूँगा। फिर यहाँ पे आपका डिपेंड करता है कि आपने कितनी हैवी मशीन लेनी है। आप इस पर क्लिक करें तो आपके पास मल्टीपल मशीन्स आ जाती हैं। मैंने जो डिफ़ॉल्ट है मेरे पास one G B memory, one C P U, T two micro, इसको भी चूज़ कर सकता हूँ, स्मॉल को भी चूज़ कर सकता हूँ, मीडियम को भी चूज़ कर सकता हूँ, एक्स लार्ज को भी चूज़ कर सकता हूँ। It's totally up to me.
तो अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास मेरी ऐप जो है वो बहुत बड़ी है और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास कम से कम आठ जी बी मेमोरी हो और दो V C V C P U हो, तो मैं टी टू एक्स लार्ज या टी टू लार्ज को चूज़ कर लूँगा, ठीक है। अगर मुझे जी पी यू वाला सिस्टम चाहिए होगा then I can use that one. For now I am using this one called T two large. इसके ऊपर मैंने क्लिक किया तो इसके आठ जी बी मेमोरी या दो वी सी पी यूज़ हैं। तो इसकी कॉस्ट कितनी है, point one two dollar U S D per hour, ठीक है। बेस कॉस्ट है, फिर बेस प्राइसिंग है, फिर सम अदर प्राइसिंग। सो मेरे पास तकरीबन एक घंटे का मुझे पंद्रह से आप कह सकते हैं अगर एक डॉलर तीन सौ तीस रुपये का है, नहीं दो सौ समथिंग का है, तो point one two U S D into P K R, इसको हम कर लेते हैं। So just to give you an idea, point one two U S D to P K R, तो ये तकरीबन आपको एक घंटे में पैंतीस से पचास रुपये पड़ेंगे, ठीक है। सो अगर आप चौबीस घंटे चलाते हैं तो पचास को चौबीस से मल्टीप्लाई करें तो बारह सौ पर डे है, बारह तीन बार छत्तीस, तो आपको तकरीबन छत्तीस सौ रुपये पड़ेंगे तीन दिन के। अगर तीस दिन के होंगे तो छत्तीस हज़ार। तो इस मशीन को चलाने के आपको अच्छे खासे पैसे पड़ जाने हैं अगर आप सही तरीके से मशीन को नहीं बनाते। So I actually started with this. अब मैंने यहाँ पे क्या करना है, अपना की पेयर बनाना है, which is a kind of pair that we need when we have to log in into PC और एस एस एच टनल्स के लिए। एस एस एच क्या होती है, ये सिक्योर शेल होता है जिसके थ्रू आप अपने ई सी टू इंस्टेंस को एक्सेस करेंगे from your PC, and this is totally private. मैं यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं नाम देता हूँ, मैं इसको वेब ऐप्स codanics का नाम दे रहा हूँ, ठीक है। वेब ऐप्स codanics का मैंने इसे नाम दिया और मैं इसको P E M dot P E M file के अंदर भी रख सकता हूँ और मैं इसको dot, uh, for use with PuTTY इसको उसके लिए भी रख सकता हूँ। सो मैं पी ओ पी ई एम के अंदर इसको डाउनलोड करता हूँ, क्रिएट करता हूँ। जैसे मैंने इसको क्रिएट करूँगा ये मेरे पास डाउनलोड हो गया डाउनलोड्स के फोल्डर के अंदर web apps Codanics, and this key is very important for me to log in back to my PC जो मैं अभी बना रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद अगली चीज़ ये है कि यहाँ पे आपके पास ये अलाउ एस एस एच ट्रैफिक भी आ रहा है, एच टी टी पी एस भी आ रहा है, एच टी टी पी भी आ रहा है। सो मैं इन तीनों पे क्लिक करता हूँ। Secondly I have to go to edit, this is very important step. अगर आप ये नहीं लगाएंगे तो आपकी ऐप लोगों को नज़र नहीं आएगी। So pay more attention to this step please. यहाँ पे आपने एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद सब कुछ डिफ़ॉल्ट रहने दें। यहाँ पे आके आप क्या करें, ऐड सिक्योरिटी ग्रुप रूल पे क्लिक करें और यहाँ पे आप ऐड करेंगे एक number which could be any number. तो मैं यहाँ पे इसको एट फाइव ज़ीरो वन बोल देता हूँ just for my own, uh, understanding. अब ये जो है ये मेरी बेसिकली पोर्ट है। पोर्ट क्या होती है, आपके एक सिस्टम में जो आप डिफरेंट किस्म के ऐप्स भी रन करना चाहें तो these ports will actually direct your user to access multiple apps. तो मैं पहली ऐप कर रहा हूँ तो मैं इसका ये नाम दे दिया। एनीवेयर का मतलब है कोई भी कहीं से भी इस ऐप को रन कर सकता है सिंपली, ठीक है। So I don't need to do anything, सिर्फ इतना करने के बाद ये मैंने custom security group rule add कर दिया। अब इससे क्या होगा, ये मेरी एक पोर्ट है 8501, इसको याद रखिएगा विच इज़ इंपॉर्टेंट। और इसके बाद मुझे एट जी बी स्पेस चाहिए which is more than enough for me now. Eight G B space मेरे पास है ई बी एस की, and I can also, uh, increase the speed of this, but eight G B मेरे लिए इनफ है। आप चाहें तो इसको 16 भी कर सकते हैं, but I will stick with eight G B क्योंकि मुझे पता है मैंने एक ही ऐप इसमें चलानी है and that's enough for me. लो जनाब, तो ये मेरे पास मेरी मशीन है जिसकी डिटेल यहाँ पे राइट साइड पे आ रही है। मेरे पास टी टू लार्ज मशीन है, फायरवॉल इसका न्यू सिक्योरिटी ग्रुप रूल मैंने दे दिया, स्टोरेज मेरे पास एट जी बी है और ये मुझे फ्री टीयर के अंदर मिल रही है which I can use in somehow some of the numbers. अब मैं क्या करूँगा, ये लॉन्च इंस्टेंस जो यहाँ पे आ रहा है इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इस पे क्लिक करूँगा, now it's actually creating that instance या क्रिएटिंग दैट मशीन फॉर मी। जैसे मेरे पास वो मशीन यहाँ पे बनेगी, यू विल सी कि मशीन जो है हमारे पास वो, अ, यहाँ पे क्रिएट हो रही है and it depends on your internet कि वो कितनी जल्दी बनती है और depends on your, uh, machine size के कितनी बड़ी साइज़ है। ओके, ये मेरे पास मशीन बन गई, सक्सेसफुल हो गई machine and that is the best step for me जो मैंने अभी यहाँ तक कर लिया है। मशीन हमारी बन गई है। यहाँ पे आपको समझ आ गई होगी कि EC2 इंस्टेंस हमारा क्रिएट हो चुका है और यूबंटू यानी कि उबंटू जो हमारा 20 समथिंग वर्जन है उसका वो हमने बना लिया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, अपना डेटा जो है वो कॉपी करना यूबंटू के अंदर और यूबंटू के अंदर चीज़ें इंस्टॉल करना जो हमारे लोकल पीसी में थी। सो, हमने वही काम करना है जो हमने ऐप बनाते वक्त अपने पीसी में किया था। डिफरेंट एनवायरनमेंट्स बनाए थे, उसमें लाइब्रेरीज इंस्टॉल की थी and then we worked on that PC. इसके लिए हमें यहाँ पे फ्रंट एंड इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, हम बैक एंड पे सारा काम करेंगे या आप कह सकते हैं कि टर्मिनल के थ्रू एक्सेस करके काम करेंगे। मैं दिखाता हूँ कैसे। आपने अब वापस जाना है इंस्टेंसेस के ऊपर और यहाँ पे आपका जो इंस्टेंस है वो लोड होके आ जाएगा। If I go back to EC2, EC2 के ऊपर जाने के बाद रनिंग इंस्टेंसेस पे मैं क्लिक करता हूँ एंड रनिंग इंस्टेंसेस पे क्लिक करने के बाद यू विल सी कि मेरे पास जो इंस्टेंस है वो रन कर रहा होगा। ऑब्वियसली मेरे पास इंटरनेट की स्पीड समटाइम स्लो होती है when I am, I am doing this, uh, kind of tutorials, क्योंकि मैं लाइव भी जा रहा होता हूँ। अब यहाँ पे देखें, ये आपका नाम है जनाबे वाला, जो आपकी ऐप का नाम है, या आप यहाँ से इसको, uh, एड, एडिट भी कर सकते हैं। ये आपका इंस्टेंस आईडी है, ये रनिंग है स्टेज के अंदर, टी टू लार्ज है, इनिशियलाइज कर रहा है इसको अभी, ठीक है, स्टेटस चेक को, and then there are many other things based on that. Linux platform है and we are using it, ठीक है। सिक्योरिटी पे आप क्लिक करेंगे then you can see the group rules जो आपने ऐड किए थे, जिसके अंदर मल्टीपल आपकी पोर्ट्स हैं। तो मैंने 8501 पोर्ट इसके अंदर ऐड की है, बाकी ऑटोमेटिकली बन गए by clicking on different things. और ये आपके पास एक कस्टम है कि कोई भी कहीं से भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? ओके, Then the next step is you have to click on this link, या आप कनेक्ट पे क्लिक करेंगे। सो मैं कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद अब ये मेरे पास एक विंडो ऐसी आ गई है जिसके थ्रू मैं अपने सिस्टम को कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। This is the window that I needed to work on my PC, ठीक है। अब दो तरीकाकार हैं। एक तरीकाकार ये है कि मैं डायरेक्टली यहीं से एस एस एच क्लाइंट के थ्रू, टर्मिनल के थ्रू सारा काम कर लूँ, और दूसरा तरीकाकार ये है कि मैं दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करूँ। एक का नाम है विन एस सी पी, वो क्या करता है, वो आपकी विंडोज़ के थ्रू सॉफ्टवेयर या कोई भी फाइल्स को कॉपी करेगा ऑन सर्वर मशीन, ठीक है। Second one is PuTTY, P U double T Y, PuTTY भी इसे आप कह सकते हैं, पटी भी बोल सकते हैं। And this is a kind of, uh, I would say a terminal जो आपकी होस्टिंग सर्विसेज मशीन के साथ जुड़ के सारा काम करता है। और बेसिकली तीसरा काम क्या है, आपको अगर कमांड लाइन और लिनक्स की सिस्टम्स की ऑपरेटिंग सिस्टम का पता है, then you can use your command prompt, और वो जो की हमने डाउनलोड की थी उसके थ्रू भी काम कर सकते हैं। So there are many methods out there, मैं आपको दो मेथड दिखाता हूँ and then we will see कि हमने कैसे काम करना है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एस एस एच क्लाइंट मौजूद है, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये वाली कमांड के थ्रू हम एस एस एच क्लाइंट को रन कर सकते हैं जो मैंने की डाउनलोड की थी। सेकंड ये है कि मैं EC2 इंस्टेंस पे क्लिक करके यहाँ पे कनेक्ट को अदर विंडो में ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास यहाँ पे एक टर्मिनल आ जाएगा जिसके अंदर हमें कुछ कमांड्स लिखने की ज़रूरत है and then it will work for us. और वो सारी की सारी कमांड्स मैंने ऑटोमेटिकली आपको पहले से यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है, कि आपने करना क्या है, किस तरीके से सब कुछ रन करना है। And we are going to use these commands. अब सबसे पहले ये चीज़ है कि जैसे ही आप मशीन को ऑन करेंगे, you have to download these things, जिसमें सूडो अपडेट है, अपग्रेड है, and then you have to run some other commands as well. तो जैसे ये मेरे पास टर्मिनल ओपन हुआ, नाउ यू कैन सी कि जो, जो मेरी मशीन है बेसिकली वो इस आईपी पे चल रही है, ठीक है, 172, 31, 52 एंड 51। और ये आईपी एड्रेस बेसिकली मेरा मशीन का आईपी एड्रेस है, which I can also see into my account details. अब यहाँ पे मैं इसको ऑनलाइन टर्मिनल के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं लिखूंगा सूडो एपीटी अपडेट। अब ये क्या है, ये लिनक्स की कमांड्स हैं, और लिनक्स की कमांड्स कैसे चलती हैं, अगर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूं तो आप लिनक्स चीट शीट इसको ओपन करें और आप एक दिन के अंदर, मैं पीडीएफ पे क्लिक करता हूं, बल्कि इमेजेस पे क्लिक करता हूं, और जो बेस्ट चीट शीट है वो ये वाली है। तो आप लिनक्स और यूनिक्स को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, you can download this cheat sheet, और इस चीट शीट के ऊपर आप सारी की सारी कमांड्स को, अ, अंडरस्टैंड कर पाएंगे। जो प्रोग्रामिंग में बिल्कुल बेसिक्स पे हैं लिनक्स में, उनके लिए ये चीट शीट जो है ये अच्छा काम करेगी, अ, because you need to know कि कैसे कोई काम चलता है लिनक्स की चीट शीट के through, and, uh, you can download this cheat sheet, ठीक है। इसके ऊपर सारी कमांड्स लिखी हैं, एल एस क्या है, डायरेक्टरी क्या होती है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसके अलावा मेरा अपना लेक्चर भी है लिनक्स के ऊपर। अगर मैं यहाँ पे लिनक्स codanics लिखूँ So maybe you can find out my lecture and here is दो that one, Linux for bioinformatics. और ये पूरा एक लेक्चर है, अगर लिनक्स codanics आप लिखेंगे तो ये आपके सामने आ जाएगा। You can actually, uh, work on this Linux commands. Okay, so ये लिनक्स है, इसको मैं रन करता हूँ तो मेरे पास जो बेसिकली, uh, मेरा लिनक्स का सिस्टम है वो अपडेट हो जाएगा and I am going to do that now. और आपको मैं आसान तरीके से अपनी ऐप को यूज़ करने का तरीका बताने वाला हूँ, बजाय इसके कि, कि आप कोई और काम करें। ठीक है, पहला काम क्या हो गया, हमने अपडेट कर लिया। ठीक है, यहाँ से मैंने कमांड ली और ये अपडेट की लगा ली। आप अपग्रेड भी कर सकते हैं, it's totally up to you. मैं इसको कॉपी करूँगा, अगर मैं इसको रन करूँगा it will do some steps and then ये सूडो एप्ट अपग्रेड कर देगा और ये मुझसे पूछता है करना है अपग्रेड, मैं कहता हूँ यस। ये आपके पास इस तरीके से अपग्रेड हो जाएगी। ये सारी की सारी चीज़ें आपके पास थोड़ा टाइम लेंगी, बट इंटरनेट स्पीड जो EC2 इंस्टेंस की है वो बहुत हैवी है, सो इस वजह से this is taking, uh, little bit less time than expected. और ये आपके पास इस तरीके से आपको डिफरेंट, uh, जो कमांड्स हैं उसको रन करके आप अपने सिस्टम को अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, मीन वाइल इट्स बीइंग अपडेटेड, हमने अगला काम क्या करना है, हमने वर्चुअल एनवायरनमेंट्स के लिए पिप को भी इंस्टॉल करना है और python वी एन को भी। ठीक है, हम दो तरीके से वर्चुअल एनवायरनमेंट्स बना सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले भी लेक्चर्स में जिक्र किया कि मिनीकोंडा को यूज़ करके and second one is using Python virtual environment library. ये दोनों तरीके ठीक हैं, जिससे भी आप यूज़ करना चाहें आप कर लें, जिसके साथ आप कंफर्टेबल हैं और वो यूज़ करें। आज के इस लेक्चर में हम python का वर्चुअल एनवायरनमेंट पहले यूज़ करेंगे, then I will show you के अब मिनीकोंडा का कैसे कर सकते हैं। For now we are going to do this command. मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी करके मैं यहाँ पे, सॉरी इसको ओके करना है बेसिकली, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को अपडेट कर रहे होते हैं then it take some time. ठीक है, ओके, अब यहाँ पे मैं वो वाली कमांड रन करता हूँ, sudo apt install python 3 pip and python 3 venv। तो हमें ये दो लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करना है, क्योंकि पिप जो है वो डिफ़ॉल्ट सेटिंग में इसके पास नहीं होती, जो हमारा यूबंटू का सिस्टम होता है। नाउ इंस्टॉलिंग दिस थिंग्स, ये मेरे पास, अ, कुछ टाइम लेगी but then it will be installed on our Ubuntu system. और ये हमारी EC2 इंस्टेंस जो है वो चल रहा है। ठीक है, और मैंने कैसे कनेक्ट किया, मैंने आपको पहले बताया कि आपने कनेक्ट वाले पे जाना है और यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करना है and then it will open like this. ठीक है, तो आपसे अगर ये कर्नल वर्जन या कुछ मांगे तो आपने एंटर एंटर दबाई जाना है and everything will be fine. Okay, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब हमने अगला काम क्या करना है, अगला काम हम ये करेंगे कि यहाँ पे हमारे पास वर्चुअल एनवायरनमेंट जो है वो भी इंस्टॉल हो गया। अब हमने क्या करना है, हमने गिट को इंस्टॉल करना है। ठीक है, और गिट को इंस्टॉल करना क्यों ज़रूरी है, बिकॉज वी नीड समथिंग जो हमारी ऐप्स हैं उनको हमने चलाने के लिए। गिट इंस्टॉल हो गई। अब मैं अगला काम ये करूँगा, ये जितनी भी हमारी ऐप्स हैं Flask की, ठीक है, इन सभी को मैं गिट क्लोन करूँगा, यहाँ से कॉपी किया इसका यूआरएल, इंस्टेंस पे गया और यहाँ पे मैं एल एस लिखता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे कुछ भी नहीं पड़ा हुआ। तो मैं यहाँ पे एम के डी आई आर यानी कि एक फोल्डर बनाने वाला हूँ, मेक डायरेक्टरी, नाम रखता हूँ flask ऐप्स। बल्कि इस तरीके से करने के बजाय मैं यहाँ पे गिट क्लोन एंड यहाँ पे मैं वो पाथ सारा पेस्ट कर देता हूँ। अब ये क्या कर रहा है, ये बेसिकली जितनी भी मेरी यहाँ पे ऐप्स पड़ी हैं सभी को इसने डाउनलोड कर लिया अपने पास, ठीक है। सो ये बेस्ट वे है। अब आप देखें कि Flask web app development series के अंदर मैं इस फोल्डर के अंदर चेंज डायरेक्टरी करके जाता हूँ, ये हमारे पास हम इस फोल्डर के अंदर आ गए हैं and these are all apps inside, ठीक है। और अगर आप एल एस माइनस एल करेंगे तो ये आपके पास सारी ऐप्स पड़ी हैं। बेसिक है, ई डी ए ऐप है, इमेज जनरेशन ऐप है, हाउस प्राइस प्रेडिक्टर ऐप है, टिप्स की है, डायबिटीज़ की है, so on and so forth, ठीक है। ये सारी ऐप्स आपके पास EC2 सिस्टम के अंदर चली गई हैं। मैंने इसको गिट क्लोन को इस वजह से यूज़ किया because I want to give you a simplest way possible कि आप कैसे आपको डिप्लॉय कर सकते हैं। तो पहले आपने गिटहब पे पुश करनी है, वो आपको पता है सारा तरीका, फिर आपने यहाँ पे गिट क्लोन के थ्रू डाउनलोड कर लेनी है। हमारे स्टेप सारे के सारे हो गए, हमने डेटा उठाया, वर्चुअल मशीन में रख दिया। Now we have to create virtual environment inside virtual machine, फिर उसमें इंस्टॉलेशन करेंगे and then we will run the app, ठीक है। Let's see that how we can do that. अब यहाँ पे मैंने गिट क्लोन को जब रन किया है, now I have everything ready in my V S E C machine. अब मैं क्या करूँगा, ये वाली कमांड रन करके, कमांड रन करके मैं यहाँ पे इस कमांड को लिखता हूँ। मैं एक इन्वायरमेंट बनाऊंगा अपने python के थ्रू। सो उसकी कमांड है python three, python three minus M space V env space, environment का नाम मैं रखना चाहता हूँ flask ई एन वी, ठीक है, ताकि flask की ऐप्स इसके अंदर इंस्टॉल हो। जैसे मैंने इसका नाम ये रखा है, तो जिस डायरेक्टरी के अंदर या जिस फोल्डर के अंदर मैं इस वक्त हूँ, मैं एल एस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे एक flask वी flask एनव का एक फोल्डर बन चुका है, ठीक है। एक तरीकाकार ये होता है। दूसरा तरीकाकार ये होता है, फॉर एग्जांपल मैं अगर इसको minus R M, R M minus R F flask E N V, इसको अगर मैं पहले रिमूव करूं, ओके जस्ट अ मिनट, सबसे पहले मैं जो अभी इन्वायरमेंट बनाया है इसे रिमूव करता हूं जस्ट फॉर वन सेकेंड। और दूसरा तरीका आपको ये बताता हूं कि जब भी आप इन्वायरमेंट का नाम रखें, आप ऐसा नाम रखें जो डॉट से स्टार्ट हो ताकि वो इन्वायरमेंट हिडन हो जाए वहाँ पे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे भी flask से पहले डॉट लगाऊंगा। सो इसने क्या किया, बेसिकली इस फोल्डर के अंदर मेरा इन्वायरमेंट बना दिया डॉट flask ई एन वी के अंदर, ठीक है। अब अगला काम क्या है जो मैंने यहाँ पे लिखा है, हमें वो फोल्डर को एक्टिवेट करना है जो इन्वायरमेंट का नेम है। तो सोर्स, फिर उस फोल्डर के अंदर जाना है। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सोर्स, मैं यहाँ पे लिखता हूँ dot flask E N V underscore E N V slash, यहाँ पे बिन करेंगे स्लैश एक्टिवेट। तो ये मैंने यहाँ पे कमांड लिखी हुई है which you can see here, source environment का नाम बिन एंड देन एक्टिवेट। मैं जैसे ही इसको रन करूँगा you will see a change here on the left side, जैसे हमारी मिनीकोंडा की आती थी, एंड हियर यू गो। आपके पास जो इन्वायरमेंट है अब वो है dot flask E N V. इस इन्वायरमेंट के अंदर अब आप काम कर रहे हैं and then you can install all the libraries which are needed inside this environment. ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कैसे इन्वायरमेंट बना है। मैं आपको एक दफ़ा दोबारा दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे अब ये हमारे पास इन्वायरमेंट बन गया, ठीक है। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, मैं इसी को अगर मैं बोलूँ source deactivate, hopefully it will work. So हम deactivate, it's not working, okay, something is getting really slow, sorry for that. Okay, so दूसरा तरीका क्या हो सकता है मैं आपको ये बताता हूँ। अब हमने यही काम जब भी कोई लाइब्रेरी या ऐप को हमने रन करना है, सॉरी जब भी किसी ऐप को हमने रन करना है तो उस ऐप के अंदर जाना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से चूज़ करता हूँ हाउस प्राइस प्रेडिक्शन की ऐप को, ठीक है। सो मैं यहाँ पे सी डी ज़ीरो फोर करके उस ऐप में चला जाता हूँ। ये मैंने इस ऐप के अंदर चला गया, एल एस किया, एल एस का मतलब है लिस्ट ऑल थिंग्स, तो ये मेरे पास सारी चीज़ें हैं। अब मैं यहाँ पे दोबारा से इन्वायरमेंट बनाऊंगा जो मैंने पहले बनाया था। मैं अप एरो की दबाता हूँ तो पुरानी अपनी सारी कमांड्स मेरे पास आ जाएंगी। सो मैं यहाँ पे जाने के बाद, बल्कि अप एरो की को भी छोड़ते हैं, इसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करते। आ, मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ सोर्स, यहाँ पे लिखता हूँ, बल्कि नहीं, हम, अ, यहाँ से इस इन्वायरमेंट का नाम रखते हैं, कॉपी किया, यहाँ पे इसको पेस्ट किया, इन्वायरमेंट का नाम dot flask E N V, ठीक है, इसके अंदर मैं रख लेता हूँ ये इन्वायरमेंट का नाम। अब ये इन्वायरमेंट हमारा डिफरेंट फोल्डर के अंदर बन रहा है which is house price predictor. अब मैं यहाँ पे सोर्स रखता हूँ dot flask E N V slash bin slash activate. मैं इसको रन करता हूँ। अब मेरे पास जो इन्वायरमेंट यहाँ पे एक्टिवेट हुआ है that is inside house price predictor app, यानी कि मैंने इस एक ऐप के अंदर जब मैंने वहाँ पे काम किया तो मैंने इस एक ऐप के अंदर, इस फोल्डर के अंदर यहाँ पे वो वाली जो इन्वायरमेंट है वो मैंने, अ, क्रिएट किया। आई कैन शो यू कि यहाँ पे मैंने वो इन्वायरमेंट क्रिएट किया है which is inside the EC2 machine, but for the other side it's fine. अब हम क्या करेंगे, हम अपनी सारी लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करेंगे। अगर मैं एल एस माइनस एल करूँ तो मेरे पास सारी की सारी चीज़ें आ जाएंगी और हमने ये वाली फाइल के थ्रू जो रिक्वायरमेंट्स फाइल हमने पिप रेक्स करके बनाई थी वो इंस्टॉल करेंगे। तो मैं यहाँ पे pip install minus R requirements लिखता हूँ तो ये सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स मेरे पास इंस्टॉल हो जाएंगी inside that environment. And now you see के प्लास, Flask, NumPy, Ninja, pandas, SciPy, stat, stats model, जो भी हमारी लाइब्रेरीज हैं वो सारी की सारी इंस्टॉल हो चुकी हैं। ठीक है, जैसे ये इंस्टॉल होंगी then we have to do something जिसके थ्रू हम ऐप को रन करेंगे। मीनवाइल आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे आप विन एस सी पी, ये एक सॉफ्टवेयर को सर्च करें, विन एस ई पी को, एस सी पी को, and second one is called PuTTY. आप इन दोनों को डाउनलोड कीजिएगा। मैं विन एस सी पी को यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ और देन पुटी को भी मैं डाउनलोड करता हूँ। ये दो ऐसी हमें सॉफ्टवेयर चाहिए which can actually enhance the speed of our things. जो हम ऑनलाइन कर रहे हैं ये उसको और भी इन्हांस कर देगा। लेट्स सी, मैंने यहाँ से विन एस सी पी को किया और पुटी मेरे पास आ गया। मैं डाउनलोड्स में जाता हूँ, ये पड़ा है जनाब पुटी, मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये हमारे पास एक टर्मिनल के तौर पे काम करेगा which will help us a lot. So इन दोनों को इंस्टॉल करने का फ़ायदा क्या है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये मेरे पास पुटी आ गया, मैं इसको नेक्स्ट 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 करके येस कर रहा हूँ एंड फिनिश। ये पुटी इंस्टॉल हो गया। And then win S C P को मैं नेक्स्ट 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 करके जैसे हम दूसरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं हम इसको भी इंस्टॉल कर लेंगे। It will take some time to open. और मीन वाइल हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास जो हमने इंस्टॉलेशन करनी थी वो हो चुकी है। अब हम इसको क्यों इंस्टॉल कर रहे हैं इन दोनों ऐप्स को, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। It will be really easy for you. मैं इसको रन करता हूँ, सिंपली इंस्टॉल करता हूँ। जैसे आप कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं जस्ट आप उसी तरीके से ये वाले दो सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल करेंगे and here you go, राइट। मैंने अब दोनों सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं विन एस ई पी इसको रन करूँगा आपको एक चीज़ दिखाने के लिए। जैसे आप विन एस पी रन करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से एक डैशबोर्ड आ जाएगा and in this it will ask you host name. यहाँ पे अगर मैं इसको सॉरी, अ, अब यहाँ पे मुझे होस्ट नेम देना होगा। Uh, let me see how can I provide that.
यहाँ से हमने जाना है, होस्ट नेम लेना है यहाँ पे सेशन मैनेजर में, और सॉरी यहाँ पे EC2 इंस्टेंस है हमारे पास, एस एस एच क्लाइंट में हमने जाना है। एस एस एच क्लाइंट में जाके ये है जी हमारा host name E C two fifty four one six zero one one four two zero seven. मैं इसको कॉपी करता हूँ, या आप दूसरा तरीका ये ले लें कि EC2 के अंदर इंस्टेंस के अंदर वापस जाएं और इंस्टेंस के अंदर अपने इंस्टेंस को दोबारा से लोड करें। मतलब दोबारा से मुराद ये है कि आप क्लिक करेंगे किसी रनिंग इंस्टेंस जो आपका है उसके ऊपर, और ये है जी आपके पास जो आपका public I P four D N S system है। आप इसको क्लिक करके कॉपी करेंगे and then you will write that in host name. ठीक है, ये थोड़ा छोटा आ रहा है, सॉरी फॉर दैट। इसके बाद आप इसको पोर्ट नंबर को नहीं चढ़ेंगे। यूज़र नेम आपका क्या है, अगर आप गौर करें कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद इंस्टेंस के ऊपर यूज़र नेम यूबंटू है, तो ये मेरे पास यूबंटू है यहाँ पे यूज़र नेम, मैं इसको भी यूबंटू लिख दूंगा। यूबंटू लिखने के बाद पासवर्ड नहीं मैं दूंगा, मैं एडवांस पे क्लिक करूंगा, ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करूंगा। From here I will take the key जो मैंने डाउनलोड की थी, और ऑब्वियसली वो डाउनलोड्स के अंदर वो की पड़ी है लेकिन मुझे नज़र नहीं आ रही। मैं यहाँ पे क्लिक करके ऑल फाइल्स पे क्लिक करूँगा एंड ये रही वो की web apps codanics dot pem. मैं इसको ओपन करूँगा, it will actually convert that key into PuTTY usable format. मैं कहूँगा ओके, यहाँ पे सेव कर दूंगा डाउनलोड्स के अंदर, फिर ओके करके यहाँ से ओके करके मैं लॉग इन कर दूंगा। ठीक है, अब क्या होगा, जो हमारा win S C P tool है ना, ये बेसिकली हमारी इंस्टेंस जो है ऑनलाइन EC2 मशीन के साथ कनेक्ट कर देगा हमें, एंड वी विल सी कि किस तरीके से ये कनेक्ट होता है। It's taking little bit of time but it's fine. ये चेक करें, कनेक्टिंग टू होस्ट। अब यहाँ पे हमारी सारी Flask की ऐप्स पड़ी हुई हैं ऑनलाइन सिस्टम के अंदर, एंड नाउ यू सी कि राइट विंडो में हम होस्ट देख रहे हैं, लेफ्ट विंडो में हमारी अपनी ऐप्स पड़ी हुई हैं या हमारा लोकल पीसी है। ठीक है, सो राइट विंडो के अंदर हम होस्ट देख रहे हैं। हमने क्या करना है, अब यहाँ से हाउस प्राइस प्रेडिक्शन में जाना है। हाउस प्राइस प्रेडिक्शन में जाने के बाद हमने अपनी ऐप डॉट पाई को राइट क्लिक करके एडिट में ले जाना है, और जब हम लोकली कोई मशीन चला रहे होते हैं तो उसके अंदर जो फ़र्क होता है वो हमारी दूसरी मशीनों से थोड़ा सा ज़्यादा डिफरेंट होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम अब दो चीज़ें ऐड करेंगे इस एक छोटी सी जगह के ऊपर। वो दो चीज़ें क्या हैं, let me see if I can zoom in, या मैं यहाँ से अगर इसको किसी और एडिटर से ओपन कर सकूं, एडिट, एडिट विद ब्राउज, मैं चाह रहा हूँ इसको वी एस कोड के थ्रू एडिट करें। Let's see if I can do that.
Startup has detected various currently running. मैं इसको बंद करता हूँ, दोबारा से इस पर क्लिक करके ओपन करता हूँ इसे। लेट्स सी अगर ये हमारे पास ओपन होती है, यस, तो ये वी एस कोड में ओपन हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, उस ऐप के अंदर यहाँ पे चेंज करनी है। डीबग ट्रू को हम रिमूव करेंगे, होस्ट लिखेंगे इज इक्वल टू 0.0.0.0। ये हमें बताएगा कि कहीं से भी आप इस ऐप को रन कर सकते हैं। कॉमा पोर्ट नंबर वही देंगे जो हमने वहाँ पे लिखी थी स्टार्ट में, पोर्ट इज 8501। मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ, जैसे मैंने कंट्रोल एस किया यहाँ से इसको मैं बंद करता हूँ, and now these things have been added into my online system जो मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है। नहीं, सेव नहीं हुआ ये। सो, चले मैं आपको एक दफ़ा दोबारा दिखा देता हूँ। इट डिडंट सेव एक्चुअली। और manage trust, window is trusted, that's good. यहाँ पे हम क्लिक करके लिखते हैं host is equal to 0.0.0.0, comma डाल के पोर्ट इज इक्वल टू 8501। आप कोमा रिमूव भी कर सकते हैं बट इट डजेंट मैटर। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे ऐड की है at the end of my app. मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ जस्ट फॉर द सेक कि ये हमारे पास सेव हो जब हम इसको दोबारा रन करें। मैं इसको दोबारा एडिट करने की कोशिश करता हूँ एंड लेट्स सी अगर ये मेरे पास सेव होगी या ये नहीं हुई। Uh, so I have to cancel this. Okay, ये नीचे जब कंप्लीट हो जाए फिर ये काम करती है। लेट मी सी अगर ये सेव होगी, अगर ना हुई then we will see another way. ये सेव हो चुकी है, ठीक है। सो अब इस चीज़ को सेव करने के बाद हम वापस यहाँ पे टर्मिनल में जाएंगे, ठीक है, और हम यहाँ पे अब अपनी python, python लिखने के बाद ऐप डॉट पाई का लिंक देंगे कि इसको रन कर दो। एंड नाउ यू सी कि हमारी ऐप जो है वो रन कर रही है। ऑब्वियसली ये डेवलपमेंटल सर्वर है, this is not the production या डिप्लॉयमेंट सर्वर, तो हम इसके ऊपर इसे रन कर रहे हैं and our app is running at 8501 port, ठीक है। अब अगला काम क्या है, हमने वापस जाना है इस जगह पे, हमने अपना पब्लिक आईपी लेना है विच इज़ दिस वन। इसको कॉपी किया, न्यू विंडो ओपन करके इसको पेस्ट करेंगे और रन करेंगे। एंड यू विल सी के हमारे पास कुछ भी रन नहीं कर रहा। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न क्या है कि हमारी जो पोर्ट है दैट इज़ 8501, it should run at 8501। तो मैं 8501 यहाँ पे लगाता हूँ And now we will see कि हमारी ऐप रन कर रही है। प्रोडक्शन सर्वर के थ्रू कोई भी अगर ये वाला आईपी यूज करेगा, that person can run this app, ठीक है। और ये ऐप हमारे पास रन होगी विद दिस आईपी, और ये पब्लिक आईपी है, मैं किसी को भी भेजूंगा, they can run this app. मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि यहाँ पे जो लोग हमारे पास ऑनलाइन बैठे हैं वो ज़रा चेक करके देखें क्या आपके पास ये ऐप रन कर रही है। अगर कर रही है दैट वुड बी नाइस। दूसरा तरीका ये होता है कि आप इनकॉग्निटो मोड, अक्सर लोगों को पता है, वहाँ पे रन करके देखें। तो ये अगर आपके पास रन कर रही है ऐप और प्रिडिक्ट कर रही है चीज़ों को, देन दैट मीन्स कि एवरीथिंग इज़ वर्किंग फाइन, ठीक है। सो ऑब्वियसली यहाँ पे ये मेरे पास ऐप रन कर पड़ी है, ठीक है। So this is how you deploy your app, और आपकी ऐप ऑनलाइन रन कर रही होगी। अब बहुत ज़्यादा लोग जब इस पर क्लिक करेंगे यू विल सी कि बहुत ज़्यादा लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट मेरे पास आ रही है and people are running this app, ठीक है। सो अगर आपके पास ये ऐप काम कर रही है, इसका मतलब है हमारी ऐप डिप्लॉय हो चुकी है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे बासठ हज़ार या बासठ सौ लिखता हूँ, it will request and give me some idea, ठीक है। मैं फिर यहाँ से प्रिडिक्ट को रिमूव करके बैक एंड पे जाता हूँ और मेरी ऐप सभी के पास रन कर रही है। And this is the link which needed by all of the people. अब आप देखें मेरे पास यहाँ पे डिटेल आ रही है कि कौन-कौन कैसे कैसे रन कर रहा है, not with I P for sure, but you can see कि हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म की जो पोजीशंस है वो चल रही हैं और सेम पोर्ट के थ्रू चल रही हैं। कुछ लोगों को फाइल नेम की एरर भी आ रही होंगी, बट कुछ लोगों के पास ये बिल्कुल ठीक चल रही होंगी। Whatever you will run in this app वो मेरे पास यहाँ पे आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल सी दबाता हूँ, मैंने ऐप को रोक दिया। Now my app is not running any more and it will show me the same screen again, ठीक है। अब मैं दोबारा से इसको रन करूंगा and this app will be running fine again, और आप सेम लिंक से दोबारा से ऐप को रन कर सकते हैं, something like this, the app is running perfectly fine. इसका मतलब ये है कि जब भी मैं इसको बंद करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस टर्मिनल को क्लोज करता हूँ और यहाँ पे ये प्रेस करता हूँ तो टर्मिनल बंद हुआ, इसका मतलब मेरी ऐप बंद होगी। So what if I need to keep running my app, मुझे क्या करना चाहिए कि मैं जब टर्मिनल भी बंद कर दूं मेरी ऐप चलती रहे, ठीक है। उसका तरीकाकार मैंने बहुत आसान तरीके में बताया हुआ है। आप क्या करेंगे, आप जो Flask मैंने, अ, आपको जो गिटहब की रेपोजिटरी दी हुई है आप उस पर जाएंगे, ठीक है, और उस रेपोजिटरी के अंदर जाने के बाद यहाँ पे मैंने एक तरीका बताया जिसके थ्रू आप इसको रन कर सकते हैं, that is N hub no hub Python 3, और फिर आप अपनी ऐप का नाम लिखें। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कनेक्ट पे दोबारा क्लिक करता हूँ, मेरे पास मेरा टर्मिनल ओपन हो जाएगा, ठीक है। और टर्मिनल ओपन होने के फ़ौरन बाद I have to go inside that app और वहाँ से इसको रन कर सकता हूँ मैं। एक और तरीका जो इसकी वजह से मैंने पटी को इंस्टॉल करवाया, मैं यहाँ पे आने के बाद ये इस जगह पे क्लिक करूँगा, इस जगह पे अपने, अ, विन एस सी पी के अंदर आने के बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास पटी जो है एक सेपरेट इन्वायरमेंट ओपन कर देगा टर्मिनल का, जिसके अंदर सारी की सारी ऑथेंटिकेशन कीज लगी हुई हैं and I can also run my app from here. लेकिन इसका फॉन्ट साइज बहुत छोटा है जिसकी वजह से मुझे, अ, इसमें मैं रन नहीं कर रहा, मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। You can run in this one as well, but I prefer this terminal क्योंकि आपको फिर सारा कुछ ईजिली नज़र आ रहा है। Then I have to go in C, C D Flask app development and then C D zero four. वहाँ पे जाने के बाद then I have to activate source dot flask E N V slash bin slash activate. मैं इसको रन करता हूँ and now you can see कि flask एंड बिन एक्टिवेट मेरे पास ओपन हो गया। Now I can run python 3, क्योंकि मुझे 3 लिखना है because we are using Ubuntu app dot py. जैसे मैंने इसको रन किया, यहाँ पे ये ऐप दोबारा से हमारी लाइव हो जाएगी, ठीक है, हाउस प्राइस प्रेडिक्शन की। मैं इसको क्लोज करता हूँ, हमारी ऐप साहिबा कहती हैं अल्लाह हाफिज़। सो हम क्या करेंगे, अब एक काम करने वाले हैं यहाँ पे। वो काम क्या है, मैं इसको थोड़ा सा और जूम इन करता हूँ ताकि आप कोड को देख सकें अच्छे तरीके से। यहाँ पे हमने, यहाँ पे मैं लिखता हूँ नो हप, ठीक है, ये जो कमांड है यहाँ पे मैं लिखूंगा नो हप, ठीक है, python 3 फिर ऐप का नाम, no hop python 3 app dot py. और जब मैं इसको रन करता हूं, now my app is not giving me anything क्योंकि वो नो हप के अंदर आ गई और बैक एंड पे चल रही है। वो ऐप अब बैक एंड पे चल रही है, front end in the terminal नहीं चल रही। तो जब मैं इस ऐप को रन करूंगा दोबारा से, मेरी ऐप जो है it will start working fine as previously. अब मैं अगर इस टर्मिनल को बंद भी कर देता हूँ, my app is still running fine. क्यों? क्योंकि उसको मैंने बैक एंड पे चला दिया। And now you can rerun the same, uh, U R L जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में या, uh, जो लाइव बैठे हुए हैं उनको दिया है। अब वो चेक करें क्या आपके पास ऐप काम कर रही है, and it will be working fine. मुझे एक कंफर्मेशन दीजिएगा कि अगर आपके पास ये ऐप काम कर रही है। एंड अगर मैं यहाँ पे 6200 लगाता हूँ, प्रेडिक्ट करता हूँ, तो ये बैक एंड पे ऑटोमेटिकली मेरे पास ये ऐप काम कर रही है। And this is showing me the price of the house and all this things जो मैंने अपनी ऐप को बना के यहाँ पे लगाया हुआ है। एंड बिलीव मी, अगर ये ऐप आप काम कर रही है, इसका मतलब है कि आपको मशीन जो है आपकी वो चल रही है बैक एंड के ऊपर और उस पर ये ऐप जो है वो काम कर रही है, ठीक है।
ओके, अब मसला ये है कि आपने अब बंद भी तो करना है ना, अभी 24 घंटे चलती रहेगी तो बिल आएगा आपको EC2 का, तो आपने कैसे करना है, कनेक्ट पे जाना है। अब आपके पास ऐप काम कर रही है, दैट्स ग्रेट। काफ़ी लोग जो हैं वो मुझे बता रहे हैं लाइव जो क्लास में बैठे हुए हैं कि ऐप आपके पास काम कर रही है, that's a good thing, cool. Okay, so अब हमने क्या करना है, हम अब इस ऐप का बैक एंड प्रोसेस लेंगे, ठीक है, और उस बैक एंड प्रोसेस को फिर हम चेक करेंगे और फिर उसे किल करेंगे, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। यहाँ पे ऐप हमारे पास बैक एंड में रन कर रही है। अगर आप यहाँ पे P S minus E F लिखेंगे, ये एक कमांड है जो हमें बताती है P S minus E F कि कितने प्रोसेसेस चल रहे हैं। ये सारे के सारे प्रोसेसेस हैं और हमने ये वाला बंद करना है अब python 3 app dot py back end के ऊपर, और इसकी जो स्पेसिफिक की है दैट इज 14455 विच इज़ एक्चुअली इसकी, अ, जो हमारे पास इसकी बेसिक की है वो ये है, ठीक है। सो हम इस की को पकड़ते हैं 14455, ठीक है, ये वाली की, और इसको हम यहाँ पे किल कर सकते हैं जैसे हमने यहाँ पे देखा, ठीक है, किल उसकी प्रोसेस आईडी जो हम किल कर देंगे। सेकंड ये है कि आप ये वाली पूरी कमांड लगाएं, लेट्स सी, मैं यहाँ पे ये पूरी कमांड लगाता हूँ, तो ये क्या करेगा, ये बेसिकली मुझे डायरेक्टली उसका प्रोसेस आईडी दे देगा। अब मेरे पास दो ऐप डॉट पाइज चल रही हैं, ठीक है, पहली हमारे पास है 1455 और, अ, 14455, दूसरी दिस वन। तो मैं यहाँ पे किल लिखूंगा, किल लिखने के बाद नॉट कील, किल स्पेस 14455, जैसे मैं ये लिखूंगा आपकी ऐप चलना बंद हो जाएगी। मैं इसका डेमो दिखा देता हूँ, मैं यहाँ से इसको रिफ्रेश करता हूँ, ये मेरे पास ऐप चल रही है अभी, ठीक है, दिस इज वर्किंग फाइन। जैसे मैं इस प्रोसेस को किल करता हूँ, नाउ हमारी ऐप जो है बैकग्राउंड में चलना बंद हो गई है, ठीक है। So this is how you can actually stop your app. और इसको मैंने डिटेल में यहाँ पे बताया हुआ है कि आपका जो प्रोसेस नंबर आएगा वो आपने यहाँ पे लिखना है, and then it will be actually cancelling that. And आप अपनी ऐप को आईपी के अलावा यूआरएल के साथ भी अटैच कर सकते हैं। And this is all the way जो मैंने बताया हुआ है। और टर्मिनेट भी करना है आपने इंस्टेंस जब अपनी ऐप को रिमूव करना है। रीज़न ये है कि जितनी देर ये टर्मिनल चलता रहेगा उतनी देर ऐप चलती रहेगी and it will causing you a big bill. तो मैं यहाँ पे इसको क्लोज करता हूँ, यहाँ से इसको क्लोज करता हूँ। अब आपने टर्मिनल को बंद भी करना है, वरना आपके बैक एंड पे अगर ये रनिंग स्टेट चलती रही तो आपको पर आवर की बेस पे बिल पड़ता रहना है, ठीक है। So how you can do that, आप अपने इंस्टेंसेस पे जाएंगे अगेन, जो आपका रनिंग इंस्टेंस होगा विच इज़ फॉर मी, uh, जो मेरे पास है बेसिकली वो मेरा EC2 instance जो मैंने वेब ऐप डेवलपमेंट के लिए बनाया, which is this one, web app development. मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से, यहाँ से मैं इंस्टेंस स्टेट पे जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं टर्मिनेट इंस्टेंस कर दूंगा। टर्मिनेट का मतलब है कि बिल्कुल ही डिलीट कर देना, हर एक चीज़ डिलीट हो जाएगी, सब कुछ डिलीट हो जाएगा। स्टॉप इंस्टेंस का मतलब है कि आप बेसिकली सिर्फ उसे स्टॉप कर रहे हैं। रीबूट का मतलब है आप रीबूट करेंगे, और जब आप रीबूट करेंगे ना तो आपका पब्लिक आईपी चेंज हो जाएगा, ठीक है, which I just show you to open the app, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इस इंस्टेंस को टर्मिनेट करूँगा because I don't want to have bills on my credit, और, uh, या मुझे, um, EC2 instance bill ना भेजने लग जाए, and successfully terminated. At the end no app is running, nothing is running, and I can say safely कि मेरा जो काम था वो हो चुका है, मेरी एप्लीकेशन रन कर चुकी है, and now I know how to deploy an app. और यहाँ पे आपको एक छोटी सी टिप मैं दे देता हूँ, अगर आप एंड का बटन यूज़ करते हैं ना तब भी ये बैक एंड पे चीज़ चलने लग जाती है, ठीक है। तो ये एंड एक लिखने से ये भी बैक एंड पे चलने लग जाती है। द अदर थिंग, ये तो मैंने आपको Flask को डिप्लॉय करने का तरीका बताया, आप स्ट्रीमलिट की भी ऐसे डिप्लॉय कर सकते हैं चीज़ें। अब कोई भी किसी किस्म की वेब ऐप को डिप्लॉय करना आपके लिए आसान है। अब आप प्रैक्टिस करेंगे, मैंने aws का आपको बताया, आप सेम तरीके से और भी होस्टिंग सर्विसेज को यूज़ कर सकते हैं, जिनमें सरे फहरिस्त जो हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली है जनाब आपकी GCP या गूगल क्लाउड कंप्यूटर, GCP, ठीक है, और ये है गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म। ये भी आपको as a student hundred dollar का क्रेडिट देते हैं GCP वाले। सेकंड है जी आपके पास एज्योर जो माइक्रोसॉफ्ट की है, ठीक है। फिर आपके पास है Heroku, which is also a kind of hosting service, आपको क्लाउड एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म के लिए स्पेसिफिक है और इनका पर मंथ बेस पे सारे के सारा काम चलता है, you can use that one. और जो हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट एजोर है, ये भी आपको स्टूडेंट अकाउंट के अच्छे खासे, अ, पैसे देते हैं। आपने एट दी एंड आपने वर्चुअल असिस्ट, अ, वर्चुअल मशीन्स ड्रॉ, अ, बनानी होती हैं, और यहाँ पे गूगल जो है ये बेसिकली आपको हंड्रेड डॉलर के करीब देता है, if I am not wrong. तो आप यहाँ पे लिखें G C P credits for students. Students के अलावा भी जो फर्स्ट टाइमर्स होते हैं उनको भी ये अच्छा खासा क्रेडिट देते हैं, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म के क्रेडिट्स मौजूद हैं। And here you can use Microsoft Azure. ये है जी आपका Heroku, where you can also deploy your app. ख़ास तौर पे इनकी जो प्राइसिंग है वहाँ पे अगर आप जाएँ तो आपको पता चलेगा कि eco and basic five dollar a month है अगर आपने बहुत बेसिक ऐप अपलोड करनी है। प्रोडक्शन में ट्वेंटी फाइव डॉलर है, फिर टू फिफ्टी है, and then so on and so forth. आपके पास जो प्राइसिंग है वो बेसिकली अच्छी खासी ऊपर जाती है इंटरप्राइज लेवल तक। So it's now up to you, आपके पास कितना गुड़ है, कितना मीठा आपने करना है चीज़ों को, and then you can deploy the app. जो मेरे लिए बेस्ट है वो है अमेजोन की वेब सर्विसेज, जो which is kind of EC2 machines, जो बहुत आसान है, तरीका मैंने आपको बता दिया है, and it's much cheaper than some of the platforms. Obviously depend करता है आपने कितनी बड़ी ऐप लेनी है और कितना काम जो है उस पर स्टोर कर रहे हैं। अब आप अगर मल्टीपल पोर्ट्स पे अपनी ऐप चलाएंगे, आप एक ही सिस्टम के रिसोर्सेज यूज़ करके मल्टीपल ऐप्स को भी डिप्लॉय कर सकते हैं। सिर्फ आपने पोर्ट्स चेंज करनी है स्टार्ट में मशीन बनाते हुए भी and at the end machine को डिप्लॉय करते हुए भी, यानी कि ऐप को डिप्लॉय करते हुए। आप 8501 चला सकते हैं, 8000 चला सकते हैं, 5000, there are many port ranges जो आप यूज़ कर सकते हैं which will help you. Obviously मेरे पास जो है Amazon web services का क्रेडिट अच्छा खासा मौजूद है, जो मैंने एक रिसर्च प्रोजेक्ट में, अ, जो है वो विन की थी ये funding, which was around thirty thousand, uh, U S dollars. तो मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया। आपसे भी रिक्वेस्ट है कि जब आपके पास कोई इस तरीके की सर्विसेज आपको डिफरेंट किस्म के प्रोजेक्ट प्रपोजल लिखने का बुलाएं तो आप उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट किया करें। इसकी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर आप गूगल में जाएँ, गूगल में जाने के बाद यहाँ पे लिखें, अ, G C P credits for researchers, तो आपने क्या करना है, एज ए रिसर्चर या एज ए स्टूडेंट आप रिसर्च क्रेडिट्स को ग्रैब कर सकते हैं which is more than five thousand dollars, ठीक है। इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट एज़्योर के हैं, इसी तरीके से आपके पास aws के भी होते हैं। सो आपने एप्लीकेशन लिखनी होती है और उसके बाद आपको 5000 के करीब ये क्रेडिट देते हैं। Even more than that, as a startup आप पचास हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा के फ्री क्रेडिट ले सकते हैं। So you can apply for the credits. अगर आपका स्टार्टअप है, जैसे मेरे पास codanics है, I can apply for credits, और वो क्रेडिट्स जो हैं फिर आहिस्ता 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 एड अप होते रहते हैं। You can host your websites, you can do whatever you want on these EC2 instances and people can actually grab these opportunities. यहाँ तक के लिए app deployment, web app deployment जो है हमारी वो कंप्लीट होती है, जहाँ पे हमने aws के ऊपर एक कंप्लीट ऐप को डिप्लॉय किया। जो लिंक मैंने आपको दिया है, जो डिस्क्रिप्शन के अंदर है, रीड मी फाइल के अंदर आप पूरा प्रोसेस देख सकते हैं Flask का। स्ट्रीमलिट पे आप खुद ट्राई करेंगे, सेम प्रोसीजर है, nothing is going to change. और अगर आप चाहें इस पूरे के पूरे प्रोसेस को एक या दो या तीन दफ़ा प्रैक्टिस करके देखें। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दें। होपफुली आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको समझ आ गई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। और ये विक्ट्री का निशान इस वजह से हम करते हैं ताकि हम एट द एंड सेलिब्रेट कर सकें कि हमने किस तरीके से ये पूरी के पूरे नॉलेज बेस को गेन किया है। आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो क्लाउड कंप्यूटिंग में इंटरेस्टेड होंगे कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है। सो आपने क्या करना है, सिंपली गूगल में जाना है, यहाँ पे लिखना है क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेलिस्ट codanics, ठीक है। सिंपल आपने ये लिखना है और आपके पास ये पूरी क्लाउड कंप्यूटिंग की प्लेलिस्ट आ जाएगी, जिसमें मैंने जीसीपी का भी बताया, मैंने डिफरेंट चीज़ों का यहाँ पे नॉलेज बेस का भी बताया, मैंने ये भी बताया किस तरीके से आप, अ, जीसीपी को यूज़ करेंगे, किस तरीके से गूगल क्लाउड को यूज़ करेंगे, क्लाउड कंप्यूटिंग होती क्या है, whatever you want to run learn, तो आप क्लाउड कंप्यूटिंग का ये पूरी की पूरी मेरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। यूट्यूब के चैनल पे जाने के बाद प्लेलिस्ट में जाएं और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं कंट्रोल एफ करके क्लाउड, किधर गई भी क्लाउड, लिनक्स, इट्स कमिंग। माशाल्लाह पढ़ा ही इतना दिया है हमारे साहब आपने, क्या करें। ये यहाँ पे है, ये है जी क्लाउड कंप्यूटिंग की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ताकि आप इस पूरी प्लेलिस्ट को इंजॉय कर सकें। ठीक हो गया जी, ओके जी, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम एंड कीप लर्निंग।